Hello, good morning student. Welcome to the Sun Public School online classes. Today we going to read about our Sanskrit book of class 7th chapter 12. आज हम क्लास सेवेंथ का संस्कृत का चैप्टर ट्वेल्व विद्याधनम पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें श्लोक के माध्यम से हम इस चैप्टर को समझेंगे। तो आइए हम श्लोक को पढ़ते हैं। यहाँ पर चार श्लोक दिए हुए हैं। पहला है, न चोर हार्यम न च राज्यहार्यम न भ्रातभाज्यम न च भारकारी। व्यय कृते वर्धत एव नित्यम विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम। इसका मतलब है कि जो विद्या है वह सबसे बड़ा धन है, यानी कि ये सबसे बड़ा धन प्रधानम है और इसको खर्च करने से ये विद्या जितना हम खर्च करेंगे उतनी ही बढ़ेगी। न चोर हार्यम न राज्य हार्यम, ना ये विद्या जो है ना चोरी करने पर चुराई जा सकती है, ना राजा के द्वारा छीनी जा सकती है, न भ्रात भाज्यम यानी न भाइयों में के द्वारा बांटने योग्य है। यह इसको जितना हम खर्च करेंगे यह उतना ही बढ़ेगी। तो विद्या ही एक ऐसी चीज़ है जितना हम लोगों में बांटते हैं उतना ही अपने अंदर उसकी वृद्धि होती है। अब है नेक्स्ट श्लोक है, विद्या नाम नरस्य रूपमधिकम प्रच्छन्न गुप्तम धनम। विद्या भोगकारी यश सुखकरी विद्या गुरुणाम गुरु। विद्या बंधु जनो विदेश गमन विद्या परा देवता विद्या राजसु पूज्यते नहीं धन विद्या विहीन पशु। तो इस श्लोक के माध्यम से कवि हमको यह कह रहा है कि विद्या नाम, विद्या जो है, विद्या नाम का जो धन है यह मनुष्य के सौंदर्य को बढ़ाता है। यानी अगर मनुष्य के पास विद्या है तो वह उसके सौंदर्य को बढ़ाता है। प्रच्छन्न गुप्त धनम, और यह अत्यंत गुप्त धन है और यह दिखाई भी नहीं देता है, यह बहुत ही गुप्त धन है। विद्या भोगकारी यश, भोग को साधन, भोग के जो विद्या जो है यह भोग के साधन को उपलब्ध कराती है, यानी इससे हम पैसा कमा सकते हैं। सुख करी विद्या गुरुण गुरुणी, यानी कि यह जो विद्या है यह गुरु के पास सुखकारी है। विद्या बंधु जनों विदेश गमने, यानी कि अगर व्यक्ति विदेश जाता है तो उसमें विद्या उसका भाई बनकर जाता है। विद्या परा देवता, विद्या को देवता के रूप में भी पूजा जाता है, यानी कि देवताओं में भी विद्या का ग्रहण होती है। विद्या राजसु पूज्यते, जिसके पास विद्या है उसकी राजा पूजा करता है। राज्य में पूजा होती है, जिस व्यक्ति के पास विद्या है उसके राज्य में पूजा होती है। धनम विद्या विहीन पशु, यानी कि विद्या के विहीन धन, विद्या विहीन पशु, यानी कि जिसके पास विद्या नहीं है वह विद्या धन नहीं है, वह पशु के समान है। नेक्स्ट है, केयूरा च विभूषयन्ति पुरुषम हारन चंद्रोज्ज्वला, न स्नानम न विलेपनम न कुसुमम नालंकृता मूर्धजा। वाण्यक समलंकरोति पुरुषा या संस्कृत धार्यते क्षीयन्ते अखिल भूषणानि सततम वाग्भूषण भूषणम। यानी कि केयूरा केयूरा का मतलब होता है बाजूबंद, यानी कि जो महिलाएँ बाजूबंद पहनती है, पुरुष हार न चंद्रज्वला, चंद्रमा के समान चमकदार बाजूबंद पहनना, ना ही स्नान करना और ना ही विलेप करना, शरीर पर लेप करना, ना ही कुसुम फूलों की जो वेणी है वह उसको नालंकता नहीं सजाया गया है। वाणिक समकलंती पुरुषों में संस्कृत धार्यते, यानी कि मनुष्य की का जो आभूषण है वो ये नहीं है कि उसने अच्छे आभूषण पहने हुए हैं, है ना, या चंद्रमा के समान चमकदार बाजूबंद पहना हुआ है, या सुंदर चोटी की हुई है, शरीर पर लेप लगाया हुआ है चंदन केसर का, ये उसकी आभूषण नहीं है। उसके आभूषण क्या है कि वह एकमात्र वाणी से, यानी कि वह संस्कार युक्त वाणी को धारण करके एकमात्र वाणी से अच्छी तरह से अपने आप को सामने प्रदर्शित करता है, वही उसका सबसे बड़ा आभूषण है। नेक्स्ट है, विद्या नाम नरस्य कीर्तिर्तुला भाग्यशय आचाश्रय धेनु कामधुना रतिश्च विरहे नेत्र तृतीयं च सा। सत्कारायतनं कुलस्य महिमा रत्ने वर्मा भूषणं तस्मादन्यमुपेक्ष सर्व विषयं विद्याधिकार कुरु। यानी कि विद्या नाम का जो विद्या नाम की मनुष्य के अंदर विद्या नाम की एक ऐसी चीज़ है जिससे वह क्या है, कीर्तिर्तुला भाग्य श्रेय, यानी कि वह यानी कि विद्या सब कीर्तिर्तुला भाग्य क्षय चाश्रय, यानी कि जो विद्या है वह एक बार ठहर जाती है तो वह कामधेनु की तरह वह उसका तीसरा नेत्र है विद्या। सकारात्यम कुलस्य महिमा रत्नेर विद्या आभूषणम, यानी कि कुल को यह एक दोनों ही कुल को अच्छा बनाती है और ये सभी विषय विद्याधिकारी कुरु, और ये सभी विषय में विद्या प्राप्त, विद्या का अधिकार प्राप्त करती है। तो इस तरह से हमने विद्याधरम पाठ पढ़ लिया है। I hope कि आपको इससे विद्या का महत्व समझ में आया होगा कि विद्या इंसान के लिए कितनी आवश्यक है। विद्या के बिना इंसान पशु के समान कहलाता है। यदि उसके पास विद्या है तो वह उसका उपयोग कर एक अच्छे लक्ष्य को प्राप्त करता है। So thank you very much.